Hello and welcome again everyone. This is Pooja Sharma from Navjyoti Global School Mona. So आज हमारा है chapter-12, क्लास सेकंड का chapter-12 टॉपिक है हमारा, चैप्टर नेम है Curlylocks and The Three Bears, जिसका यस्टरडे हमने इसके जो स्टोरी थी वो हमने कंप्लीट की थी, जिसमें क्या था, कर्ली लॉक्स एक गर्ल होती है जो उसके घर के पास एक जंगल होता है, वहाँ वो चली जाती है घूमने के लिए। वहाँ एक झोपड़ी उसे मिलती है, कॉटेज मिलता है जहाँ थ्री बियर्स रहते हैं। तो वहाँ वो बहुत सारी चीज़ें वहाँ की लेती है, ठीक है। उसके बाद बस यही चीज़ें इसमें थी। बियर्स की जैसे बैडमेस होती है, लिटिल बेबी बियर जो होता है उसके, एंड जो पॉरेज है, जो दलिया है, वो लिटिल बेबी बियर का खा लेती है, ठीक है। तो यही चीज़ें इसमें थी। उसके बाद आज हम सेकंड पार्ट इसका करेंगे, जिसमें है question answer with with solution, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, read these words and write the Hindi meaning. यहाँ पे कुछ वर्ड्स आपको दिए गए हैं, इनकी हिंदी मीनिंग आपने लिखनी है। ओके, सो फर्स्ट वर्ड है करली। करली मीन्स होता है घुंघराले, ठीक है, घूमे हुए बाल जिसके होते हैं। कॉटेज मीन्स होता है झोपड़ी या कुटिया बोल सकते हैं। बॉल मीन्स होता है कटोरा, प्याला। पॉरेज मीन्स दलिया। हंग्री भूखा। शाउटेड चिल्लाना। फैमिली परिवार। एंड मिडल मध्य या बीच में हम बोल सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं इसके क्वेश्चन एंड आंसर के साथ, ठीक है। क्वेश्चन है reading is fun. Question first है, who lived in the cottage in the forest. जंगल में जो कॉटेज था उसमें कौन रहते थे? कौन रहते थे बच्चों? बियर फैमिली, बियर्स फैमिली रहते थे ना। तो अब bear family lived in the cottage in the forest. Bear की फैमिली उस कॉटेज में जंगल में रहती थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Curlylocks see on the table. Curlylocks ने टेबल के ऊपर क्या देखा? Curlylocks saw three balls of porridge on the table. Curlylocks ने टेबल में थ्री बॉल्स देखे, कटोरियाँ देखी, किसकी? पॉरेज की, दलिए की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did she eat up all the porridge from baby bear's bowl. जो कर्ली लॉक्स थी उसने जो सारा पॉरेज था वो खा लिया और उसे बेबी बियर का जो बॉल था उसी का पॉरेज उसने क्यों खाया पूरा का पूरा? तो आंसर इसका होगा she ate all the porridge from baby bear's bowl as it was just right for her to eat. उसके खाने के लिए जो बेबी बियर का बॉल था उसमें जो पॉरेज था वही उसके लिए सही था, बेटर था।
क्योंकि जो पापा बियर थे उनके उनके उसमें पॉरिज जो था वो बहुत हॉट था, बहुत गर्म था। एंड जो मदर बियर थी उनका बहुत ही कोल्ड था, ठंडा था। एंड जो बेबी बियर था उसका मिडल साइज़ का, मिडल का था, जैसे ना ही ज़्यादा गर्म और ना ही ज़्यादा ठंडा, हमने पढ़ा था ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you ever seen a forest? क्या आपने कभी कोई फॉरेस्ट देखा है? What did you see there? आपने वहाँ क्या देखा है? आंसर हमने लिखा, yes I have seen a forest. हाँ मैंने फॉरेस्ट देखा है। I saw a huge elephant eating leaves from a tree. पेड़ से कुछ, पेड़ से एक बड़े से एनिमल को पत्तियाँ तोड़ते हुए मैंने देखा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, there is a plate of sweets laying on the table. Sweets की एक प्लेट टेबल, टेबल पे रखी हुई है। You want to eat some sweets, what will you do? आपको कुछ स्वीट्स उसमें से खानी है तो आप क्या करेंगे? हमने इसका आंसर लिखा, I will pick up, मैं उससे लूँगा फ्यू स्वीट्स, कुछ स्वीट्स लेंगे from the plate and eat them. Plate से कुछ स्वीट्स लेंगे और उसे खाने लगेंगे। बस सिंपल सा आंसर था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, name a few things that you eat from a bowls. What do you call a bowls in your language? कुछ थिंग्स बॉल में रखी हुई हैं, बहुत सारे थिंग्स, तो आप उसमें से क्या उठाएँगे खाने के लिए? और what do you call a bowl in your language? Bowl को अपने आपके लैंग्वेज में कहते क्या हैं ये भी लिखना है। We can eat food like sweets और fruits from a bowl. A bowl is called a katora in my language. मेरी लैंग्वेज में बॉल को क्या बोलते हैं? कटोरा। ठीक है, सभी की लैंग्वेज में I hope यही बोलते हैं, किसकी लैंग्वेज अलग होती है, तो हमारी लैंग्वेज में बॉल को क्या बोलते हैं? कटोरा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, whose bed did Curlylocks sleep in any and why? किसके बेड पे कर्ली लॉक्स सोई थी एंड क्यों सोई थी? ठीक है, Curlylocks slept in the tiny little bed. Curlylocks कौन से बेड में सोई? टीनी लिटिल बेड, जो सबसे छोटा बेड था। Which was perfect for her, वो उसके लिए परफेक्ट था। As it was neither very hard और नॉर टू सॉफ्ट, ना ही ज़्यादा हार्ड था और ना ही सॉफ्ट था। ममा बियर का बेड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था एंड पापा बियर का बहुत ज़्यादा हार्ड था, इसलिए जो लिटिल बेबी बियर था उसका जो बेड था वो ना तो ज़्यादा हार्ड था और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, बिल्कुल सही था। ठीक है, तो इसी, उसी में वो सो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the word curly and hungry tells us about Curlylocks. ठीक है, हंग्री और कर्ली किसके बारे में बताया गया है? कर्ली लॉक्स के बारे में। Can you find Some more words which describe the bear. कुछ मोर वर्ड्स आप लिख सकते हैं इसमें जो जो बियर को डिस्क्राइब करें। And form them into sentence और ऑफ योर ओन, और इसे अपने अपने खुद के सेंटेंस इसमें बनाएंगे आप इन्हीं वर्ड्स के। तो फर्स्ट हमने बनाया बिग, और बिग का सेंटेंस हमने बनाया my house is very big. Strong, he has a strong teeth. Fat, Pankaj is very fat boy. Lazy, Rita is a very lazy girl. Black, I love my black shirt. Heavy, this bag is heavy. Moody, my uncle is very moody. Huge, the elephant is a huge animal. Naughty का हमने बनाया he is very naughty boy. बहुत सिंपल से सेंटेंस बनाए हैं आपकी अकॉर्डिंग। हेयरी का the bear is very hairy. ठीक है, तो ये वर्ड सेंटेंस भी हमारे विद वर्ड्स कंप्लीट हो गए। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है make sentence with she and she tell sorry tail and tail. ठीक है, अलग से सुनाई दे, अलग से दिखाई देने वाले वर्ड्स हैं, स्पेलिंग अलग है, मीनिंग अलग है, लेकिन जो साउंड हमारे मुंह से निकलता है वो साउंड साउंड चारों के लिए क्या होता है, सिमिलर होता है। दो के लिए सिमिलर, शी और she, tell और टेल। ठीक है, टेल और टेल। तो आंसर हमने इसके लिखे, सेंटेंस बनाने थे ना। She, she means जो समुद्र है, शी का लिखा हमने the ship is sailing it the sea, जो शिप है वो शी में तैरती है। ठीक है, फिर शी, सी मीन्स देखना। I can not see the ball clearly, मुझे जो बॉल है क्लियरली नहीं दिखाई दे रही है। टेल का हमने बनाया his tail is very long, उसकी पूंछ बहुत लंबी है। एंड टेल का my father told me the interesting tale of a fairy. Tale means होता है स्टोरी, ठीक है, स्टोरी। तो हमने ये जो सेंटेंस थे इसकी भी मीनिंग कंप्लीट कर लिया, अलग अलग यूज़ करके। वर्ड्स सेम थे, साउंड वर्ड्स अलग अलग थे, साउंड जो सेम था इसी से रिलेटेड हमने इसके वर्ड्स बना, सेंटेंस बना लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है write five lines on my family. My family पे आप लोग फाइव लाइंस लिखेंगे, खुद से लिखेंगे क्योंकि अपनी फैमिली के बारे में लिखना है, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, सिर्फ फाइव लाइंस। ठीक है, ये आप खुद से करेंगे। सो स्टूडेंट्स, हमारे जो क्वेश्चन आंसर थे चैप्टर नंबर <clears throat> ट्वेल्व के Curlylocks and The Three Bears, ये हमारे कंप्लीट हो गए हैं। I hope आपको समझ आए हो एंड आप लोग इसे केयरफुली अपनी नोटबुक में नोट डाउन करेंगे। ये टुमारो हम नेक्स्ट इसकी पोएम करेंगे यूनिट नंबर सेवन की। ठीक है, बहुत अच्छी सी पोएम है, आप लोग भी मेरे साथ ज्वाइन कीजिएगा। Okay, thank you.